दोस्तों, आज जो मैं घरेलू नुस्खा आप सबके साथ शेयर करूंगा, दोस्तों उस नुस्खे का प्रयोग करके आप अपनी आंखों की सभी तरह की समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, यदि आपकी आंखों पर चश्मा लगा हुआ है तो आपको इस नुस्खे के सिर्फ एक चम्मच का रोजाना सेवन करना चाहिए और आपकी आंखों की रोशनी 99% तक बढ़ जाएगी और जो आंखों के ऊपर चश्मा लगा है वो भी उतर जाएगी। आंखों में चुभन के कारण यदि आपको दर्द रहता है तो दोस्तों उन सब में भी ये नुस्खा बेहद अधिक कारगर है। दोस्तों, वैसे भी आज के समय में हम कंप्यूटर का, मोबाइल का अधिक इस्तेमाल करते हैं। आप देखेंगे कि आजकल के बच्चों की छोटी उम्र में ही आंखों पर बड़े-बड़े चश्मे लग जाते हैं और दोस्तों ऐसे में अभी तो उनकी पूरी लाइफ पड़ी है, इसलिए आपको आज ही चाहिए कि आप इस नुस्खे को अपनाएं और उनकी आंखों से इस चश्मे को उतार फेंकें और ये नुस्खा आपकी उसमें हेल्प करेगा। दोस्तों, वैसे भी यदि आप अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको सफ़ेद मिर्च, जिसको हम भूरी मिर्च के नाम से भी जानते हैं, उनका प्रयोग जरूर करना चाहिए, क्योंकि ये सफ़ेद मिर्च आंखों की रोशनी को बढ़ाने में बहुत अधिक कारगर है। लेकिन इसके इस्तेमाल का भी एक तरीका है जो मैं आपको इस नुस्खे के अंदर बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि आपने इस नुस्खे का प्रयोग कैसे करना है। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको जो सामग्री चाहिए, सबसे पहली सामग्री चाहिए दोस्तों बादाम। आपने बादाम लेने हैं 100 ग्राम। जैसे कि ये मैं ले रहा हूं, आपने भी ऐसे ही 100 ग्राम अच्छे बादाम लेने हैं जिनसे तेल निकला हुआ ना हो, क्योंकि मार्केट में तेल निकले हुए बादाम भी आते हैं। यदि आप उन बादामों का प्रयोग करेंगे तो आपको कोई भी फायदा नहीं होगा। तो आपने ऐसे बादामों का प्रयोग करना है। दोस्तों, आपने क्या करना है, 100 ग्राम बादाम लेने हैं। दोस्तों, बादाम आंखों की रोशनी को बढ़ाने में बहुत अधिक कारगर हैं, क्योंकि इनमें विटामिन ए और ई भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो आंखों की रोशनी को के लिए बहुत अधिक आवश्यक विटामिन है। दूसरी चीज जो आपको इसके लिए लेनी है दोस्तों, वो लेनी है सौंफ। दोस्तों, सौंफ भी आंखों की रोशनी को बढ़ाने में बेहद अधिक कारगर है। दोस्तों, आपने सौंफ लेनी है इतनी, जैसे कि यह मैं ले रहा हूँ। जितना आपने बादाम लिया था, यानी जैसे आपने बादाम 100 ग्राम लिया तो आपने सौंफ 50 ग्राम लेनी है। जैसे हमने भी बादाम 100 ग्राम लिया था, इसलिए हमने सौंफ का प्रयोग इसमें 50 ग्राम लेना है और आपको ये लेनी है पतले वाली सौंफ। अब जो तीसरी इसमें सामग्री आपने लेनी है दोस्तों, वो लेनी है भूरी मिर्च, जो आंखों के लिए बेहद अधिक कारगर है। आपने लेनी है दोस्तों भूरी मिर्च, जिसको हम सफेद मिर्च भी कहते हैं। दोस्तों, ये आंखों के लिए बहुत अधिक कारगर है, क्योंकि इस सफेद मिर्च का प्रयोग करके आंखों की रोशनी बढ़ती है। आंखों में चुभन के कारण यदि आपको दर्द रहता है तो उसमें भी ये सफेद मिर्च बेहद अधिक कारगर है। आपने सफेद मिर्च लेनी है 25 ग्राम, यानी जितनी आपने सौंफ ली उसका आधा लेना है आपने सफ़ेद मिर्च। अब जो चौथी इसके लिए सामग्री आपको चाहिए दोस्तों, वह चाहिए मिश्री। आपने इसके लिए लेनी है डले वाली धागा मिश्री। दोस्तों, आपने जो बाजार में ये सिंपल मिश्री मिलती है वो थोड़ी सस्ती मिल जाती है, पर आपने उसका प्रयोग नहीं करना है। आपने इस नुस्खे के लिए ना ही गुड़ शक्कर का किसी भी चीज़ का अन्य का प्रयोग नहीं करना है। आपने दोस्तों धागा मिश्री का ही प्रयोग करना है इस नुस्खे के लिए। और आपने धागा मिश्री भी लेनी है 50 ग्राम। जितनी दोस्तों आपने सौंफ ली थी, जैसे सौंफ हमने 50 ग्राम ली थी, यदि आप सौंफ अधिक मात्रा में लेते हैं तो उतनी ही मात्रा में आपको ये धागा मिश्री भी लेनी है। अब मैंने ये 50 ग्राम धागा मिश्री ले ली। दोस्तों अब मैंने इस धागा मिश्री को अच्छी तरह से कूट लेना है मोमजस्ते वगैरह में, जैसे कि ये मैं कूट रहा हूँ, आपने भी ऐसे ही कूटना है। और इस धागा मिश्री के अंदर धागा निकलता है, आपने उस धागे का प्रयोग नहीं करना है, उस धागे को बाहर निकाल देना है इसको कूट कर। और उसके बाद इन सभी सामग्री को किसी ग्राइंडर में डाल लेना है। जैसे कि ये मैंने इन सभी सामग्री को मिश्री, बादाम, सौंफ और भूरी मिर्च, इन सब को इस ग्राइंडर में डाल लिया। अब मैं इन सब का एक पाउडर बनाऊंगा। और दोस्तों ये मैंने ये पाउडर बना लिया और ये हो गया दोस्तों वो आपका नुस्खा रेडी, जो आपकी आंखों से इस चश्मे को उतार देगा और आपकी आंखों की रोशनी को भी 99% तक बढ़ा देगा, आंखों में चुभन दर्द का भी इलाज कर देगा। यानी ये नुस्खा आंखों की सभी तरह की समस्याओं के लिए बहुत अधिक कारगर है। दोस्तों अब बात आती है इस नुस्खे के सेवन की कि आपने इस नुस्खे का प्रयोग किस समय करना है और कितनी मात्रा में करना है। दोस्तों आपने क्या करना है, इस नुस्खे के एक चम्मच का प्रयोग हर रोज रात को सोते समय करना है, एक गिलास गुनगुने दूध के साथ। दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो देखेंगे कि आपकी जो आंखों पर चश्मा लगा हुआ था वो उतर जाएगा, धीरे धीरे आपकी आंखों की रोशनी बढ़ना शुरू हो जाएगी। दोस्तों इसके साथ में आपने कुछ चीजें और करनी है, जैसे आपने आंखों की एक्सरसाइज करनी है। आंखों की एक्सरसाइज कैसे, आपने क्या करना है दोस्तों, अपने कानों की, कानों पर, पैरों के तलवों पर और आंखों के ऊपर धीरे धीरे से देसी गाय के घी की मसाज करनी है। दोस्तों आपने क्या करना है, जो ये kesar होती है, kesar की चाय का दिन में एक बार सेवन करना है हर रोज, और ये आप एक वीक तक kesar की चाय का सेवन जरूर करें। इस नुस्खे को तो आप एक महीने तक खाएं, लेकिन kesar की चाय का सेवन आप एक वीक तक करें। इसके साथ में दोस्तों आप जब भी बाहर से आएं या कंप्यूटर पर बैठे हों तो हर दो घंटे बाद अपनी आंखों में, मुंह में पानी भर के आंखों पर पानी के छबके जरूर मारें। इससे आंखों का गंद बाहर निकलेगा और आपकी आंखों की रोशनी तेजी से बढ़ना शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों आप भी इस नुस्खे को आज ही बनाइए और अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ा दीजिए। तो दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको अधिक से अधिक शेयर और लाइक जरूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।